Welcome my YouTube family, कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। चलिए मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ urad gosht की recipe, जो ये बिजनौर की ट्रेडिशनल रेसिपी है। मैं बिल्कुल आपको जैसे देग में उड़द गोश्त बनते हैं ऐसे बनाकर आज आपको दिखाने वाली हूँ। और ये बिजनौर की ट्रेडिशनल रेसिपी है। शादियों में पहले यही बना करती थी, अब तो खैर सिस्टम थोड़ा चेंज हो चुका है। चलिए शुरू करते हैं हम इसकी रेसिपी। हमने लिए हैं 250 ग्राम उड़द साबुत और 100 ग्राम मसूर की दाल। इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसके अंदर हम कुकर में ऐड कर देते हैं और मैंने इसमें 2 लीटर पानी लिया है। अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाले। ये मैंने 1 चम्मच ज़ीरा लिया है, 3 बड़ी इलायची ली हैं, आधा चम्मच काली मिर्च ली है, 8 से 10 लौंग ली है, 4 हरी इलायची और 3-4 तेज़पात के पत्ते लिए हैं। इसके अंदर ये सब डाल देंगे। अब इसके अंदर डालेंगे हम हल्दी। ये मैंने 1 टीस्पून हल्दी ली है और इसके अंदर नमक डालेंगे। अब हम ये मैंने 2 टीस्पून नमक के लिए हैं, ये इसके अंदर डाल देंगे हम। अब इसके अंदर ऐड करेंगे हम सौंफ। मैंने 2 चम्मच पिसी हुई सौंफ ली है और एक साबुत लहसुन लिया है। सौंफ आप साबुत भी ले सकते हैं। अगर आप साबुत लेंगे सौंफ तो उसे आप कपड़े में बांधकर आपको डालना पड़ेगा। आपके पास जो अवेलेबल हो आप इसके अंदर डाल दीजिए। चलिए इसके अंदर थोड़ा सा तेल ऐड किया है मैंने। तेल ऐड करना ज़रूरी है, इससे हमारे ज़्यादा उबलेंगे नहीं उड़द, वरना सीटी के साथ बहुत सारा पानी बाहर आ जाता है, वो चीज़ नहीं होगी इसमें। चलिए इसे हम साइड में कर देते हैं और अब हम लेंगे एक कुकर, इसमें हम गोश्त भूनेंगे। तो इसमें मैंने तेल लिया है, ये मैंने 50 से 60 ग्राम तेल लिया है। इसे थोड़ा सा हल्का सा गर्म कर लेंगे और ये सरसों का तेल है। इसमें मैंने 2 मीडियम साइज़ की प्याज डाल दी है काट कर। इसे हम थोड़ा सा चला लेंगे। जब ये थोड़ी सी खुली खुली हो जाएंगी तो इसके अंदर ऐड करेंगे हम गोश्त। ये मैंने 500 ग्राम गोश्त लिया है, हड्डियों वाला। अब हम इसे चला लेंगे थोड़ा सा, हमें ज़्यादा नहीं भूनना है इसे, बस जब बोटियाँ थोड़ी सी वाइट हो जाएंगी तो इतना ही फ्राई करना है इसको। चलिए अब इसके अंदर ऐड करेंगे हम salt. ये मैंने 1 चम्मच नमक लिया है, ये इसके अंदर ऐड कर देते हैं। अब इसके अंदर ऐड करेंगे हम मिर्च। ये लाल मिर्च पाउडर लिया है मैंने 2 चम्मच, क्योंकि मैंने उड़द में मिर्च नहीं डाली है तो इसलिए मैं इसके अंदर ही 2 चम्मच मिर्च डाल दूँगी, जिससे बैलेंस सही हो जाए। अब डालेंगे हम धनिया पाउडर। ये मैंने 1 चम्मच धनिया पाउडर लिया है। इसके बाद डालेंगे इसके अंदर हम हल्दी, 1 चम्मच ही हम हल्दी लेंगे और अब हम इसे अच्छे से चला लेंगे। अच्छे से जब सारे मसाले मिक्स हो जाएंगे जब तक हमें इसे अच्छे से चला लेना है और हल्का सा फ्राई भी कर लेंगे हम इसे गोश्त को इसके अंदर। अब इसके अंदर डालेंगे हम लहसुन। ये मैंने 2 चम्मच लहसुन का पेस्ट, लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है। चलिए एक बार फिर चला लेते हैं हम इसे।
अच्छे से चला लेना है इसे और हमें इसे पानी नहीं डालना है, हमें अच्छे से इसे ऐसे ही भून लेना है। इससे थोड़ा अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। चलिए मैंने अच्छे से चला लिया है इसे। अब इसके अंदर डालेंगे हम पानी। पानी आप इतना डालिएगा कि हमारा गोश्त गल जाए। मैंने इसमें इतना पानी डाला है कि बोटियाँ डूब गई हैं। अब इसे हम अच्छे से चला लेंगे। जब सारा मसाला अच्छे से मिल जाएगा तो इसके अंदर ऐड करेंगे हम गरम मसाला। ये मैंने आधा चम्मच गरम मसाला लिया है। ये घर का गरम मसाला है, मैंने घर पर पीसा है, वो मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। चलिए एक बार और हम चला लेंगे इसे अच्छे से। जब गरम मसाला हमारा मिक्स हो जाएगा तो इसके अंदर हम लगा देंगे ढक्कन और हम छः से सात सीटी इसमें लगाएंगे। आप अपने हिसाब से लगाइएगा, जब आपका गोश्त गल जाए तो इसे भून लीजिएगा। चलिए छः से सात सीटी आ चुकी हैं। अब हम इसे खोलते हैं। गोश्त हमारा गुल गल चुका है। अब हम इसे गोश्त को अच्छे से भून लेंगे। जब हमारा अच्छा सा भुन जाएगा गोश्त, जब हम इसे हटा लेंगे। चलिए अब हम उड़द देख लेते हैं कि हमारे उड़द कैसे हुए हैं। मैंने चार से पाँच सीटी तो इसे हाई फ्लेम पर पकाया था, फिर मैंने लो फ्लेम पर इसे आधे घंटे के लिए छोड़ दिया था। चलिए हम खोल लेते हैं। देखिए हमारे उड़द बिल्कुल अच्छे से गल चुके हैं। बिल्कुल मुझे घोटने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी इनकी, ये बिल्कुल घुट चुके हैं अच्छी तरह से। अब जो मैंने साबुत लहसुन डाला था इसके अंदर, वो हम इसके अंदर निकाल देंगे, एक साइड में कर देंगे हम इसे निकाल कर। चलिए एक बार इसे अच्छे से चला लेंगे हम। देखिए उड़द बिल्कुल हमारे अच्छे से गल चुके हैं, बिल्कुल परफेक्ट बने हैं हमारे। पानी भी हमारा बिल्कुल परफेक्ट था इसके अंदर। चलिए अब जो मैंने गोश्त भुना था, अब इसके, इसको उड़द को हम एक अलग पतीले में निकाल लेंगे। यहाँ पर ये गोश्त भुन चुका है हमारा। जब हमारा गोश्त अच्छे से भुन जाएगा बिल्कुल, जब मसाला इसका फटा फटा सा हो जाएगा, तो हम इसे उड़द के अंदर डाल देंगे सारा मसाला। चलिए गोश्त हमारा भुन चुका है, मैंने गैस बंद कर दिया है और ये मैंने उड़द एक पतीले में कर लिए थे। अब इसके अंदर ऐड कर देते हैं हम सारा भुना हुआ गोश्त और हम इसे अच्छे से चला लेंगे। देखिए जैसे हम अच्छे अच्छे से इसे चलाते रहेंगे ऐसे ही इसका कलर चेंज होता जाएगा। चलिए अब हम इसे अच्छे से चलाते रहेंगे जब तक कि ये पूरा मसाला मिक्स नहीं हो जाता। और मैंने गैस ऑन कर रखी है, एक उबाल आने तक हमें इसे और पकाना है ताकि मसाले हमारे अच्छे से मिक्स हो जाए उड़द के अंदर। चलिए urad gosht हमारा बनकर रेडी है। अब इसके अंदर ऐड करेंगे हम धनिया। धनिया लिया है मैंने काफ़ी सारा, हरी मिर्च ली है मैंने आठ से दस और मैंने जुलियन जिंजर लिया है। इसको, इन सबको हम उड़द के अंदर ऐड कर देंगे। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम सब चीज़ों को।
चलिए देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है धनिया डालने के बाद। और गैस मैंने अभी बंद नहीं किया है, एक उबाल आने तक हमें इसे गैस को रखना है ऑन। चलिए हमारा अच्छा सा मिक्स हो हो चुका है। देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है हमारे urad gosht का और बिल्कुल परफेक्ट हमारे urad gosht बनकर रेडी हुए हैं। आप इन्हें ट्राई करिएगा। चलिए अब मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए कितने अच्छे urad gosht बनकर रेडी हुए हैं हमारे। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए और हमें सपोर्ट करिए। इसे गार्निशिंग करेंगे हम थोड़ी सी धनिए से और अदरक से, जो हमने थोड़ा सा बचा लिया था। चलिए हमारे urad gosht रेडी हैं बिल्कुल। आप इन्हें चावलों के साथ इंजॉय करिए। Thank you for watching this video.